हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका वेलकम है दोस्तों। तो ये वीडियो का 326वां पार्ट है दोस्तों। इससे पहले भी 325 पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो यहाँ डेली मिलने वाला आपको टॉप 50 क्वेश्चन मिलने वाला है, जो कि आने वाले राजस्थान के सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को, पूरा वीडियो देखना है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो। क्वेश्चन है, चंबल नदी के किनारे पर उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमाओं पर स्थित दुर्ग है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, शेरगढ़ का दुर्ग स्थित है चंबल नदी के किनारे पर उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमाओं पर। नेक्स्ट हमारा बेड़ पहाड़ी पर स्थित दुर्ग है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लक्ष्मणगढ़ का दुर्ग स्थित है बेड़ पहाड़ी पर। नेक्स्ट हमारा लोधियों की हवेली कहाँ स्थित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, धौलपुर के अंदर स्थित है लोधियों की हवेली। नेक्स्ट हमारा केसरबाग क्षत्रिय कहाँ स्थित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बूंदी के अंदर स्थित है। नेक्स्ट हमारा मेवाड़ मारवाड़ की सीमा प्रहरी के नाम से विख्यात दुर्ग है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कुंभलगढ़ दुर्ग है, जो कि मेवाड़ मारवाड़ की सीमा प्रहरी के नाम से प्रसिद्ध है। नेक्स्ट हमारा किस किले की दोनों तरफ खाई में कुंडा खोह नामक पानी का चश्मा है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, शाहबाद के किले में स्थित है। नेक्स्ट हमारा इतिहासकार डॉक्टर गौरीशंकर ओझा ने परमारों को किस दुर्ग का निर्माता माना है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जालोर दुर्ग का निर्माता माना है। नेक्स्ट हमारा जनश्रुति के अनुसार किस दुर्ग का नाम जालंधर भी था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जालोर दुर्ग का नाम जालंधर भी था। नेक्स्ट हमारा पद्मला तालाब किस दुर्ग में स्थित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रणथंभौर दुर्ग में स्थित है पद्मला तालाब।
नेक्स्ट हमारा, यह पहाड़ी प्रदेश के बीच इसलिए लोग कहते हैं कि सभी दुर्ग नंगे हैं, परंतु यह बरखतबंद है। अबुल फजल ने यह किस दुर्ग के लिए कहा है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ये रणथंभौर दुर्ग के लिए कहा है अबुल फजल ने। नेक्स्ट हमारा, भूमि दुर्ग की श्रेणी में आता है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो लोहागढ़ का दुर्ग है वह भूमि दुर्ग की श्रेणी में आता है। नेक्स्ट हमारा, जल और घास के अभाव में वायु और धूप की अधिकता तथा धान की अधिकता वाले प्रदेश को कहते हैं। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इस प्रकार के प्रदेश को जांगल प्रदेश कहते हैं, जहां पर जल और घास का अभाव होता है और वायु में धूप की अधिकता होती है। नेक्स्ट हमारा, किस दुर्ग के किनारे गीत कराई नामक पहाड़ी स्थित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गागरोन दुर्ग के किनारे स्थित है। नेक्स्ट हमारा, किस दुर्ग की व्याख्या आईने अकबरी ने मालवा सूबे के एक सरकार के रूप में की है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गागरोन दुर्ग की व्याख्या की है। नेक्स्ट हमारा, बावड़ियों के नगर के नाम से विख्यात रहा है। तो इसमें हमारा एक करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, शाहबाद विख्यात रहा है बावड़ियों के नगर के नाम से। नेक्स्ट हमारा, वर्ष 1921 में किसानों का सुअर विरोधी आंदोलन किस राज्य में चला था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, अलवर राज्य में चला था सुअर विरोधी आंदोलन। नेक्स्ट हमारा, hitech precision glass factory स्थित है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, धौलपुर के अंदर स्थित है hitech precision glass factory. Next हमारा, मवेशी की खरीद के रुपए देते समय निश्चित किए गए मूल्य में की जाने वाली छूट क्या कहलाती है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसे धारीजनी कहते हैं। नेक्स्ट हमारा, राजस्थान के राज्य मंत्री व संसदीय सचिव पद की व्यवस्था कब की गई थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर फोर चतुर्थ विधानसभा में की गई थी राज्य मंत्री और संसदीय सचिव पद की व्यवस्था। नेक्स्ट हमारा राजस्थानी साहित्य अकादमी का मुख्यालय है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू उदयपुर में स्थित है साहित्य अकादमी का मुख्यालय। नेक्स्ट हमारा रणथंभौर दुर्ग में किसका प्रसिद्ध मंदिर है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर स्थित है रणथंभौर दुर्ग में। नेक्स्ट हमारा राज्य के किस जिले में सादे वाले कुएं में खनिज तेल मिलने का पता चला है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट जैसलमेर जिले में पता चला है। नेक्स्ट हमारा निम्न में से कौन सा तत्ववाद्य यंत्र है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट रावण हत्ता है, जो कि तत्ववाद्य यंत्र है। नेक्स्ट हमारा राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर में स्थानांतरित होने से पूर्व किस शहर में स्थापित था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर जयपुर शहर में स्थापित था राजस्थान लोक सेवा आयोग। नेक्स्ट हमारा निम्न में से कौन सा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र नहीं है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट प्रतापगढ़ और डूंगरपुर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र नहीं है। नेक्स्ट हमारा पेजन नृत्य किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर बांगड़ क्षेत्र से संबंधित है पेजन नृत्य। नेक्स्ट हमारा हाड़ौती सेवा संघ का संस्थापक कौन था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर नैनू राम शर्मा था हाड़ौती सेवा संघ का संस्थापक। नेक्स्ट हमारा वीर भारत समाज की स्थापना की थी। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number first Vijay Singh Pathik ने की थी वीर भारत समाज की स्थापना। नेक्स्ट हमारा घड़ियालों की प्रजाति को संरक्षित करने के लिए कौन सा अभ्यारण्य है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य है, जो कि घड़ियालों की प्रजाति को संरक्षित करता है।
नेक्स्ट हमारा राजस्थान में राष्ट्रीय राजनीतिक चेतना की आधारशिला रखी थी। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू दयानंद सरस्वती ने रखी थी राष्ट्रीय राजनीतिक चेतना की आधारशिला। नेक्स्ट हमारा हंस प्रजाति के पक्षी में सबसे लाडला कहा जाने वाला पक्षी गेलेंड गुंज किस अभ्यारण्य में पाया जाता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट ताल छप्पर अभ्यारण्य में पाया जाता है गेलुंड गुंज पक्षी। नेक्स्ट हमारा किस अभ्यारण्य को केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय ने जून 2009 में इको सेंसिटिव जोन घोषित किया है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number first Mount Abu अभ्यारण्य को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया है। नेक्स्ट हमारा नदीय टर्न नदियों में पाए जाने वाला स्तनपाई गांगेई सूस एवं चप्पल गांगेई डॉल्फिन किस अभ्यारण्य में मुख्य रूप से पाए जाते हैं? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य में पाए जाते हैं। नेक्स्ट हमारा रेगिस्तान में वन्य जीवों को एक ही स्थान पर रखे जाने के लिए डेजर्ट जू कहाँ बनाया गया है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट बीछवाल बीकानेर में बनाया गया है डेजर्ट जू। नेक्स्ट हमारा राज्य का दूसरा सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट सज्जनगढ़ अभ्यारण्य है दूसरा सबसे छोटा अभ्यारण्य। नेक्स्ट हमारा कौन सा अभ्यारण्य से मानसी वाकल और सोम नदियों का उद्गम स्थल है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट फुलवारी की नाल अभ्यारण्य है जो कि मानसी वाकल और सोम नदियों का उद्गम स्थल है। नेक्स्ट नंबर वन्य जीवों की दृष्टि से देश में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू असम राज्य है पहले स्थान पर वन्य जीवों की दृष्टि से। नेक्स्ट नंबर राजस्थान में प्रस्तावित राष्ट्रीय उद्यान है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बी और सी दोनों, मतलब सरिस्का और राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर, ये दोनों ही राष्ट्रीय उद्यान है प्रस्तावित। नेक्स्ट हमारा, राजस्थान में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर कब लागू किया गया था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, एक सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया था। नेक्स्ट हमारा, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी बाघ परियोजना है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, रणथंभौर बाघ परियोजना है सबसे छोटी बाघ परियोजना। क्वेश्चन है, सवाई मानसिंह अभ्यारण्य किस जिले में है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, सवाई माधोपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट हमारा, राज्य में सफ़ेद सीमेंट निर्माण का मुख्य केंद्र है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गोटन खारिया खंगार है सीमेंट निर्माण का मुख्य केंद्र। नेक्स्ट हमारा, डूंगरपुर में शुरू होने वाली रेलवे लाइनें राजस्थान के दक्षिण भाग को किस रेलवे स्टेशन से जोड़ देगी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number C, Ratlam railway station से जोड़ देगी। नेक्स्ट हमारा, सीज में कौन सा जिला शामिल नहीं है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बीकानेर जिला इसमें शामिल नहीं है। नेक्स्ट हमारा, राजस्थान में प्रथम सौर पार्क की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बड़ला गांव में जोधपुर में की जाएगी प्रथम सौर पार्क की स्थापना। नेक्स्ट हमारा, राजपूताना के किस राज्य ने शासक ने अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कोटा राज्य के राजा ने भाग नहीं लिया था। नेक्स्ट हमारा, अंग्रेजों द्वारा मेवाड़ भील कोर की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1841 में स्थापना की गई थी। नेक्स्ट हमारा, वह वाद्य यंत्र जिसका आकार चिलम के समान होता है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, शहनाई वाद्य यंत्र है जिसका आकार चिलम के समान होता है। नेक्स्ट हमारा, गोपी जी भट्ट राजस्थान की किस लोक नृत्य शैली के कलाकार है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तमाशा लोक शैली के कलाकार है गोपी जी भट्ट।